हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-06 का टॉपिक 6 पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे 19वीं शताब्दी के अंदर में महिलाओं की स्थिति को लेकर। दोस्तों, ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है और अक्सर जो इस तरह के टॉपिक्स होते हैं वो Exam में पूछे भी जाते हैं। इस टॉपिक के अंदर में नॉर्मली हमें ये बताना है कि 19वीं शताब्दी के अंदर में महिलाओं की स्थिति किस प्रकार की रही और उनकी स्थिति में सुधार के लिए क्या-क्या कार्य किए गए। ठीक है, ये हमें नॉर्मली पॉइंट आउट करना है। थोड़ा सा इसको मैं बताऊं कि किस तरह से हमें पढ़ना है, तो इसको हम तीन पार्ट में पढ़ेंगे। पहले पार्ट के अंदर में हम बात करेंगे कि इतिहास क्या रहा है भारत के अंदर में महिलाओं की स्थिति को लेकर, क्या लोगों का मान्यता है, उसके बारे में हम बात करेंगे। दूसरे पॉइंट्स में हम बात करेंगे कि ब्रिटेन जो सरकार था, जो ब्रिटिश सरकार थी, मतलब उपनिवेशिक सरकार थी, भारत को जिसने गुलाम बना रखा था, उसके टाइम पीरियड में किस तरह की स्थिति रही और उसको सुधार कैसे किया गया, ये देखेंगे। तीसरा जो हमारा पॉइंट रहेगा, तीसरा जो पार्ट के अंदर में हम पढ़ेंगे, वहाँ पे हम बात करेंगे कि राष्ट्रवादी जो अभियान चला, भारत को स्वतंत्रता दिलाने का जो अभियान चला, उसके अंदर में महिलाओं की आ, क्या भागीदारी रही, किस तरह से महिलाओं ने भाग लिया, उसके बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे। ठीक है, सबसे पहले मैं बात करूँ कि भारतीय इतिहास क्या रहा है महिलाओं के प्रति, तो नॉर्मली भारत के अंदर में ये कहा जाता है कि महिलाओं को देवी के समान, घर की लक्ष्मी के समान माना जाता है। कई जगह पे हमें कई सारे ग्रंथों में इसके जानकारी मिलती है, जिक्र मिलता है। पर वहीं पर अगर हम मुगलों के कई सारे जो इतिहासकार रहे, उन्होंने ये बोला कि भारत के अंदर में महिलाओं को दासी के समान समझा जाता है, एक वेश्यावृत्ति का समान के तौर पे देखा गया। ठीक है, वेश्यावृत्ति के अंदर में भागीदारी होती है, ठीक है, दासी के समान पे, एक दासी के तौर पे उसे ट्रीट किया जाता है। ठीक है, एक से ज़्यादा बहु बहु पत्नियां रखने का प्रचलन था भारत के अंदर में, तो वो उसको भी पॉइंट आउट करते हुए यहाँ पे महिलाओं की स्थिति के बारे में जिक्र किया गया है मुगलकालीन शासकों इतिहासकारों के द्वारा। पर रियलिटी में भारत के अंदर में महिलाओं को लक्ष्मी का दर्जा दिया जाता था, देवी का दर्जा दिया जाता था। ठीक है, कई जगह पर उनकी पूजा की जाती थी और हर रूप में अलग अलग तरीके से उसकी पूजन ही होता था। भारत के इतिहास के अंदर में हमें ये पता चलता है। कहीं कहीं कुरीतियाँ देखने के लिए मिलती हैं, बट ये चीज़ें रही हैं हिस्ट्री के अंदर में, भारतीय हिस्ट्री के अंदर में। पहला पॉइंट हमारा क्लियर होता है। दूसरे पॉइंट के अंदर मैं बात करूँ कि ब्रिटिश सरकार के अंदर जब औपनिवेशिक काल चल रहा था, तो इस उपनिवेशिक काल के अंदर में भारत के अंदर में क्या स्थिति रही महिलाओं की। देखो, भारत के अंदर में जब हम बात करते हैं औपनिवेशिक टाइम पीरियड के अंदर में महिलाओं की स्थिति का, तो यहाँ पे हमें कई सारी कुरीतियाँ देखने के लिए मिलती है धर्म के अंदर में, जिसके आधार पर महिलाओं की स्थिति बहुत ज़्यादा दयनीय मानी जाती है सभी इतिहासकारों के द्वारा। यहाँ पर इस टाइम पीरियड के अंदर में सती प्रथा, बाल विवाह, ठीक है, और पुनः विवाह जैसे कई सारे मुद्दे रहे जिनके आधार पर महिलाओं की स्थिति को दयनीय बताया गया। ठीक है, एक एक करके हम बात करते हैं। तो सबसे पहले बैटिक के द्वारा, लॉर्ड बैटिक के द्वारा, ठीक है, जिसके द्वारा सती प्रथा पर रोक लगाया गया, एक अधि अधिनियम पास किया गया कि भैया जो ये सती प्रथा है उसको रोक लगाओ, ठीक है, उसको बंद करो। सती प्रथा के अंदर में होता क्या था कि पति की मृत्यु के बाद जो पत्नी होती थी उसी के चिता पे अपने आप को जला लेती थी। ठीक है, तो इसको बंद करने के लिए एक विधेयक पास किया गया, अधिनियम लाया गया, और ये किसके द्वारा लाया गया, तो लॉर्ड बैटिक के द्वारा इसको पास किया गया सती प्रथा का। तो ये भी एक कुरीतियां के तौर पर महिलाओं की स्थिति को दर्शाता है। उसके बाद में अट्ठारह सौ छप्पन का काल आता है जहाँ पे ब्रिटिश सरकार के द्वारा दोबारा से पुनर्विवाह, विधवा पुनर्विवाह पूरा से एक अधिनियम दोबारा से लाया जाता है। विधवा पुनर्विवाह क्या था कि जो जिनकी पति की मृत्यु हो चुकी है, जो भी औरतें जिनकी पति की मृत्यु हो सकती हो गई है, वो दोबारा से शादी कर सकती हैं, विधवा हैं, पुनः विवाह दोबारा से शादी कर सकती हैं, ठीक है। इसकी लेकर एक कानून पास किया गया। आप सोचोगे यार उसका लाइफ है, वो दोबारा करे तिबारा करे, हमें क्या लेना देना। तो ऐसा हमारा समाज नहीं चलता था। हमारे समाज के अंदर में उसको आ, मतलब निषेध माना गया था, उसको गलत माना गया था कि विधवा है, ठीक है, उसके लिए बेटर यही कि वो सती धारण करे, अगर सती नहीं हो रही है तो दोबारा शादी ना करे, ठीक है, अपने ब्रह्मचार्य का पालन करे। ये चीज़ें चलती आ रही थी शुरू से ही, देखी जा रही थी। तो यहाँ पर इसको लेकर यहाँ पे कानून बनाने की ज़रूरत पड़ी और कानून बनाया गया अठारह सौ छप्पन के अंदर में, जहाँ पर विधवा पुनः विवाह अधिनियम को पास किया गया। इसके अंदर में जो भारतीय थे ईश्वर ईश्वरचंद विद्यासागर, उनका बहुत बड़ा योगदान रहता है इसके अंदर में। उन्होंने बहुत ज़्यादा इसको अग्रिम रहकर इसको लीड किया, जहाँ पर यह अधिनियम पास हुआ। आगे चलकर महिलाओं के शिक्षित संस्थाओं को लेकर बहुत ज़्यादा चीज़ें होती क्योंकि भारत के अंदर में कई जगह जो पिछड़े इलाके थे वहाँ पे महिलाओं की स्थिति बहुत ज़्यादा दयनीय थी। उस टाइम पीरियड पे महिलाओं को शिक्षा का अधिकार बहुत कम था, मतलब ना के बराबर ही था, ठीक है, घरों से उनको पढ़ने के लिए नहीं भेजा जाता था। तो उसको लेकर भी ईश्वरचंद विद्यासागर ने कदम उठाया और महिलाओं की शिक्षा को लेकर वहाँ पे उसको आगे बढ़ाया, ठीक है। फिर आता है आपका थोड़ा सा टाइम पीरियड को मैं पीछे ले जाता हूँ, ठीक है, 1793 का टाइम पीरियड आता है, ठीक है। 1793 से लेकर 1804 तक का जो पूरा टाइम पीरियड है, एक तरह से बंगाल रेगुलेशन एक्ट पास किया गया इस पीरियड के अंदर में, जहां पे शिशु की हत्या पर प्रतिबंध लगा दिया गया। जो बच्चे की हत्या हो जाती थी ना, करते थे, उसके ऊपर में प्रतिबंध लगा दिया गया। अब बच्चे की हत्या किस प्रकार से होती थी इसके बारे में डिस्कस करें तो कई सारे इतिहासकारों का अलग अलग मतभेद है इसको लेकर। कुछ का मानना है कि जैसे मान लो बच्चा पैदा हुआ तो अगर वो लड़की है, ठीक है, तो उसकी मृत्यु कर दी जाती थी, मार दिया जाता था, उसको फेंक दिया जाता था। तो शिशु मृत्यु जो हत्या होती थी, शिशु हत्या के ऊपर में ये बंगाल रेगुलेशन एक्ट पास किया गया, जो 1793 से लेकर 1804 के करीब में ये पास हुआ था, ठीक है, समझ में आता है। आगे चल के दोबारा से आता है तरुण स्त्री सभा का गठन किया जाता है, तरुण स्त्री सभा का गठन किया जाता है, जिसके अंदर में नॉर्मली महिलाओं की जो शिक्षा का विस्तार करना, ठीक है, शिक्षाओं का प्रचार प्रसार विस्तार करने के ऊपर में जोर दिया गया ये तरुण स्त्री महिला सभा के द्वारा, ठीक है। फिर उसके बाद दोबारा से बेचून करके बेचून स्कूल की स्थापना की जाती है ईश्वरचंद विद्यासागर के द्वारा, और 35 से ज़्यादा अन्य बाल बालिका स्कूल भी शुरू की जाते हैं ईश्वरचंद विद्यासागर के द्वारा, जहां पर महिलाओं को शिक्षा करने का काम, शिक्षित करने का काम वो करते हैं। आगे मैं बात करता हूँ तो अट्ठारह सौ इक्यानवे में, ठीक है, एटीन नाइन्टी वन में जो एज ऑफ कंसर्न था बिल लाया गया, एज ऑफ कंसर्न बिल पारित हुआ, जिसके अंदर में जो मेन उसका अंदर में लीड रोल देखोगे तो बी एन मालबारी करके जो थे उनका मेन इसमें रोल रहता है।
इसके अंदर में क्या हुआ, एज ऑफ कंसर्न बिल को पास किया गया, ठीक है, कब, तो अठारह सौ इक्यानवे के अंदर में। इसके अंदर में ये तय कर दिया कि, कि भाई शादी की जो एज है ना, एक फिक्स एज होगी, अगर इस एज से बंदा नीचे है या लड़की नीचे है, लड़का नीचे है, तो वो एज ऑफ कंसर्न का उल्लंघन होगा और उसके ऊपर में जो दंड संहिता है उसको लागू किया जाएगा, ठीक है। तो एज ऑफ कंसर्न के अंदर में क्या लागू किया गया कि लड़की की एज बारह साल होनी चाहिए, लड़की की एज स्पेशली डिफाइन किया गया कि अगर बारह साल से कम है तो विवाह से रोक लगाया जाएगा एज ऑफ कंसर्न बिल के अंदर में, ठीक है। ये ब्रिटिश सरकार के द्वारा कदम उठाया गया, जिसके अंदर मेन भागीदारी निभाते कौन, तो बी एन मालबारी, ठीक है। फिर अठारह सौ बहत्तर का टाइम आता है, दोबारा से पीछे की ओर चलते हैं, जहां पे एक ब्रिटिश सरकार के द्वारा में ब्रह्मा मैरिज एक्ट पास किया गया था, ब्राह्मणों को लेकर ब्राह्मण मैरिज एक्ट पारित हुआ, जिसके अंदर में जो शादी का विवाह का जो एज था वो चौदह वर्ष से कम होने पर रोक लगा दिया गया, ठीक है। पहले तो बारह किया गया था अठारह सौ इक्यानवे के अंदर में, जबकि अठारह सौ बहत्तर के अंदर में ब्राह्मणों के अंदर में वो किया गया चौदह साल किया गया था कि चौदह साल होना चाहिए, चौदह साल से कम होगा तो फिर उसके ऊपर में रोक है, ठीक है। फिर उन्नीस सौ तीस का टाइम पीरियड आता है, ठीक है। उन्नीस सौ तीस पीरियड के अंदर में एक शारदा एक्ट करके लाया जाता है, शारदा एक्ट। शारदा एक्ट के अंदर में क्या होता है कि विवाह की उम्र पुरुषों के लिए उन्नीस सौ तीस में पुरुषों के लिए अठारह वर्ष तय कर दी जाती है और महिलाओं के लिए चौदह वर्ष तय की जाती है शारदा एक्ट के थ्रू, ठीक है, कि पुरुष का जो एज है अठारह होगा, महिला का जो एज है चौदह होगा। क्वेश्चन ऑफ द वीडियो मेरे मन में है, आप सबसे मैं पूछना चाहूँगा कि अभी दो हज़ार बाईस में मोदी सरकार ने विवाह का एज चेंज किया है, एज ऑफ कंसर्न जो है वो चेंज किया है, तो आपके जो जानकारी है उसके अनुसार से क्या लगता है आपको कि कितना एज है अभी, ठीक है। क्वेश्चन बताना आपको कि क्या एज है महिला और पुरुष का, एज ऑफ कंसर्न क्या है मैरिज के लिए, ठीक है। आप कमेंट करके बताइएगा, कितने लोगों को पता है पता चलेगा, जिसको नहीं पता है गूगल कीजिए, गूगल पे आपको आइडिया मिल जाएगा इसका, ठीक है। एज ऑफ कंसर्न मैरिज का क्या है इस समय दो हज़ार बाईस के अंदर में, ठीक है, मोदी सरकार ने भी चेंज किया है। तो देखो यहाँ पे शारदा एक्ट लाया जाता है विवाह के लिए, जिसके अंदर में महिलाओं की एज, पुरुषों की एज अठारह कर दी जाती है, महिलाओं की एज चौदह कर जाती है शादी के लिए। उसके बाद में ये महिला मुद्दा जो होता है, मतलब ये, ये इस तरह से मतलब ये पूरा चल रहा होता है प्रोसेस। यहाँ पे सेकंड वाला जो था ब्रिटिश सरकार के द्वारा क्या क्या चीज़ें की गई, किस तरह की स्थिति थी, वो मैंने आपको बता दिया। अब यहाँ पे हम तीसरे पार्ट के अंदर में आते हैं, जहाँ पे हम बात करेंगे राष्ट्रवादी आंदोलन के अंदर में, राष्ट्रवादी अभियान के अंदर में किस प्रकार से एक महिला मुद्दा के तौर पे बना, ठीक है। तो यहाँ पे कई सारे जो महिलाएं थी वो राष्ट्रवादी आंदोलन में पार्टिसिपेट करती हैं और उनके बेसिस पे बहुत सारी महिलाएं आकर्षित होती हैं। अब देखो महात्मा गांधी मेन चेहरे माने गए राष्ट्रवादी आंदोलन के, ठीक है, जिनका ये मानना था कि महिलाएं मेन आधार रहेंगी आंदोलन का। क्यों? तो उनके महात्मा गांधी के जितने भी आंदोलन थे वो अहिंसा पर आधारित आंदोलन थे और पुरुषों के अंदर में जो मतलब पेशेंस शक्ति थी वो बहुत कम होती थी, जिसके कारण से गांधी जी ने माना कि महिलाएं इन आंदोलन को ज़्यादा सक्सेसफुल कर सकती हैं पुरुषों के मुकाबले में, क्योंकि वो भाई हिंसक नहीं है, ठीक है, पुरुष हिंसक हो जाते हैं जल्दी, महिलाएं हिंसक नहीं है, वो सब्र से काम ले सकते हैं। तो इसके कारण से महिलाओं को बहुत योगदान माना जाता है और गांधी जी के द्वारा महिलाओं को आगे बढ़ाया गया कि इन सब चीज़ों के आगे आकर लीड कीजिए। यहाँ पे सबसे बड़ा नाम के तौर पर हम देखते हैं पंडित रमाबाई का, ठीक है, पंडित रमाबाई।
ठीक है, यहाँ पे इनके बारे में क्या पता चलता है कि पंडित रमाबाई एक महत्वपूर्ण समाज सुधारक थी। ठीक है, स्त्री शिक्षा और महिला अधिकारों को लेकर उन्होंने बहुत ज़्यादा इसको प्रमोट किया। ठीक है, विधवा की शिक्षाओं के ऊपर में भी जोर दिया कि विधवाओं को भी शिक्षा का अधिकार होना चाहिए जिससे वो अपना आगे का जीवन व्यापन कर सके। ठीक है, यहाँ पे एक इतिहासकार आते हैं तिलक करके, इतिहास के राष्ट्रवादी मान लो तिलक करके आते हैं। तिलक का ये मानना था कि जो अंग्रेज हैं वो क्या कर रहे हैं, अगर मतलब हमारे देश के अंदर में कुछ चीज़ें चेंजेस करने की ज़रूरत है, मान लो हमें कोई एक्ट बनाना है, शादी के लिए एक्ट बनाना है कि चौदह साल होना चाहिए, अठारह साल होना चाहिए, बीस साल होना चाहिए, तो क्या हमारा देश, हमारे लोग, हमें बनाना है, तो हम उनके आगे क्यों झुके, हम उनसे क्यों विनती करें कि आप बना दो, हम खुद बनाएंगे। ये तिलक का मानना था। तिलक का ये मानना था, वो इस बात का विरोध करते थे कि जितने भी ये एक्ट बनाए गए ये सारे अंग्रेजों को पीछे चाट कर बनाए गए। मतलब पीछे चाट कर, यहाँ पे मेरा वर्ड इस तरह यूज़ करने का मतलब नहीं है, कहने का मतलब ये कि एक तरह से अंग्रेजों को हमने रिक्वेस्ट किया कि भाई आप हमारे घर के अंदर में आए हो, आप हमारे घर को सुधार दो। ठीक है, पर तिलक जो थे वो भी एक राष्ट्रवादी नेता थे, उन्होंने ये बोला कि अगर आपके हमारे घर में कमी है तो हमें खुद आगे बढ़कर स्टेप लेना चाहिए, दूसरों से हमें रिक्वेस्ट नहीं करनी है कि वो कर दो। तो यहाँ पे उनके मतभेद देखने के लिए मिलती है। साथ साथ में यहाँ पे एक और आते हैं, ठीक है, ब्रह्म बहन सुबा लक्ष्मी करके, ठीक है, वो भी एक विधवा थी, बहन सुबा लक्ष्मी। इन्होंने विधवा बाल जो विधवा शिक्षा के ऊपर में बहुत ज़्यादा प्रचार प्रसार किया। ठीक है, बाल शिक्षा, विधवा शिक्षा को उन्होंने प्रमोट किया। ठीक है, बाल विवाह निषेध कानून के अंदर में इन्होंने सबसे बड़ा समर्थन के तौर पे आई सामने। ठीक है, जो बाल विवाह निषेध होना चाहिए कि बच्चों का विवाह ना किया जाए, कम एज में ना किया जाए। ठीक है, तो इसके कारण से ये खुलकर सामने आई। ठीक है, एक और यहाँ पे महिला आती हैं गंगूबाई करके, गंगाबाई करके, सॉरी गंगाबाई, जहाँ पे इन्होंने गंगाबाई के द्वारा महिला शिक्षा का प्रचार प्रसार किया गया। ठीक है, और अठारह सौ तिरानवे में कलकत्ता महाकाली पाठशाला की स्थापना किया किया गया गंगाबाई के थ्रू। ठीक है, और इन सभी नामों के बीच में सावित्रीबाई फुले, ज्योतिबाई फुले, इनका नाम कभी आप भूल नहीं सकते। ठीक है, ज्योतिबाई, सावित्रीबाई, इनका नाम आप कभी भी भूल नहीं सकते। रीज़न क्या है कि इनको एक शिक्षा की क्रांति में सबसे ज़्यादा अग्रसर के तौर पे देखा जाता है। ठीक है, सावित्रीबाई फुले को। तो इनका रीज़न क्या था कि इन्होंने शिक्षा के क्षेत्र में बहुत बड़ा क्रांति किया। ठीक है, महिलाओं की शिक्षा को लेकर इन्होंने आवाज़ उठाया। ठीक है, पहले ऐसे लोग थे जिन्होंने अपने गांव घर के अंदर में शिक्षा का प्रारंभ किया और लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करी। तो ये सारी चीज़ें रहती हैं। अगर ये क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम के अंदर में कि उन्नीसवीं शताब्दी में महिलाओं की स्थिति बताइए, तो नॉर्मली आपको तीन पार्ट में सेम तरीके से बताना है। पहले भारतीय इतिहास को दिखाओगे कि भारतीय इतिहास में क्या मानना है। भारतीय इतिहास के अंदर में माना जाता है कि महिलाएं देवी के समान है, पर जो मुगल इतिहासकार आए अलबरूनी और अलग अलग तरह के इतिहासकार, उन्होंने दासियों के तौर पे महिलाओं को ट्रीट कराया। ठीक है, बहुपत्नियों का रिवाज था, ऐसा दास दासी के तौर पे रखते थे, खरीदते बेचते थे, इस तरह से चीज़ें दिखाई गई। उपहार के तौर पर महिलाओं को दिया जाता था। तो अलग अलग जगह का उन्होंने भारत के संदर्भ में बोला। ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे फिर हम बताते हैं कि उपनिवेशिक काल पीरियड में 19वीं शताब्दी के अंदर में क्या स्थिति रही, ठीक है, तो वहाँ पे कौन कौन से सुधार किए गए, किसके द्वारा किए गए, क्या टाइम पीरियड रहा, वो मैंने आपको पूरा बताया, वो आप यहाँ पे डिफाइन करोगे। और तीसरा यहाँ पर राष्ट्रवादी जो आंदोलन था उसके अंदर महिलाओं का किस तरह से भागीदारी रही, क्या कारण रहा भागीदारी का और किसने क्या पार्टिसिपेट किया, वो आप यहाँ पे बता सकते हो। जैसे पंडित रमाबाई हो गई, ठीक है, सुबा लक्ष्मी बहन, बहन सुबा लक्ष्मी हो गई, गंगाबाई हो गई, सावित्रीबाई फुले हो गई, तो इनके बारे में आप यहाँ पे डिफाइन करके लिख सकते हो। नंबर अच्छे खासे मिल जाएंगे, कहीं नहीं जाते नंबर। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. और भी अगर वीडियो चाहिए तो फटाफट कमेंट कीजिए, मैं आगे की वीडियो डालता हूँ आपके लिए, जब तैयारी करता हूँ बनाता हूँ और फटाफट डालता हूँ। तो friends thank you so much for watching me, bye bye, take care, all the best.